नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज फिर इस वीडियो के साथ आए हैं और नई योजना के साथ आए हैं। तो दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को बड़ी खुशखबरी, सरकार का तोहफा, गर्भवती महिलाओं को मिलेंगे छः हज़ार रुपये। बेटी हो या बेटा, सरकार देने जा रही है महिलाओं को छः हज़ार रुपये। तो दोस्तों, कैसे आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे, किस योजना के अंतर्गत मिलेंगे, ये हम सब इसके माध्यम से बताने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों मैं बता दूं कि अगर आपके एक लड़की है और साथ ही साथ एक लड़की अगर है तो आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे, यानी पहली लड़की पे आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। और अगर दूसरी लड़की है तो भी आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर दोस्तों आपकी एक लड़की हुई है, जो कि पहली बार आपने आपने इसका जो है फ़ायदा ले लिया है, तो दोस्तों पहली लड़की में आपने फ़ायदा ले लिया है और दूसरा अगर लड़का है, यानी दूसरा अगर लड़का है तो आपको इस स्कीम में फ़ायदा नहीं मिल पाएगा, मतलब इस स्कीम में आपको फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि आपका पहली भी लड़की हो तभी आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे, और अगर आपकी दूसरी भी लड़की है तो भी आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे इस योजना के अंतर्गत। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आपको क्या-क्या करना होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। तो दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं के लिए प्रधानमंत्री matratva yojana चलाई गई। इस योजना के तहत गर्भवती महिलाओं को पहले बच्चे के जन्म के दौरान लाभ मिलता है और उसके बाद इसी में गर्भवती महिलाओं के लिए भी केंद्र सरकार की यह खास स्कीम चलाई जा रही है, जिसके तहत उन्हें आर्थिक सहायता दिया जाता है। यह स्कीम महिलाएं कर सकती हैं, इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले कि केंद्र सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं के लिए प्रधानमंत्री matratva yojana चलाई जा रही है। इस योजना के तहत गर्भवती महिलाओं को पहले बच्चे के जन्म के दौरान लाभ मिलता है। साथ ही साथ सरकार गर्भवती महिलाओं के अकाउंट में सीधे छः हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें सरकार छः हज़ार रुपये उनके खाते में देती है। उसके बाद दोस्तों सरकार द्वारा यह धनराशि तीन किस्तों में दी जाती है। पहली किस्त जो है वो एक हज़ार की और दूसरी किस्त दो हज़ार। उसके बाद दोस्तों तीसरी किस्त दो हज़ार। वही जन्म के दौरान एक हज़ार की आर्थिक सहायता सरकार द्वारा दी जाती है। यानी दोस्तों कुल मिलाकर गर्भवती महिलाओं को छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं। और साथ ही साथ प्रधानमंत्री मातृत्व योजना के अंतर्गत दूसरे बच्चे पर भी यह लाभ मिलता है।
तीन कछु पियो।
उसका दूसरा बच्चा लड़की होना चाहिए। लड़कियों को बढ़ावा देने के लिए ही सरकार ने तेरी बहन तो तो दोस्तों यहाँ पर जो बच्चा होगा तो पहले लड़की होना चाहिए तब इसका लाभ मिलेगा और दूसरे भी लड़की होना चाहिए तब इसमें लाभ मिलेगा।
जा मैं देखो लगा दियो। और तुम्हारे गाड़ होना
उसके बाद दोस्तों बात करते हैं अपने नज़दीकी, आप कहाँ से इसका रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। उसके लिए आप अपने स्वास्थ्य केंद्र जाएंगे या आप अपनी जो आंगनबाड़ी केंद्र होता है वहाँ जाकर आवेदन कर सकते हैं या इसका आवेदन भर सकते हैं। योजना का लाभ उठा सकते हैं। जो भी गर्भवती महिलाएं हैं सरकार के माध्यम से छः हज़ार रुपया आराम से इसे ले सकती हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, तो चलिए मैं ये भी आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि अगर आपको इस योजना का लाभ लेना है या लेना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, उसके बाद पासपोर्ट साइज होना चाहिए, महिला की पासबुक होती है जिसमें कि सरकार छः हज़ार रुपया डीबीटी के माध्यम से खाते में ट्रांसफ़र करती है। उसके बाद है गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण, यानी जब गर्भवती महिला होती हैं तो उसी समय उनका टीकाकरण बनाया जाता है, वह टीकाकरण आपके पास होना चाहिए। उसके बाद साथ ही साथ दोस्तों दस रुपये की जो नोटरी होती है, दस रुपये की नोटरी यानी दस रुपये के स्टाम्प पर एक नोटरी बनाई जाती है, वो भी आपको बनवाना होगा अपने किसी भी वकील के माध्यम से। उसके बाद महिलाओं के खाते में डीबीटी लिंक होना चाहिए और यह पैसा महिलाओं के खाते में डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र होता है।
हाँ ना।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसका योजना इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपका जो खाता होता है आपके खाते में केवाईसी होना चाहिए या कह सकते हैं डीबीटी लिंक होना चाहिए, तभी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं।
नहीं हर चीज़ खात करे।
रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि आप अपने आंगनवाड़ी केंद्र जो होता है वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं या आपकी जो आशा होती है उससे भी आप संपर्क कर सकते हैं इस योजना का लाभ लेने के लिए। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि और भी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता है। दोस्तों फिर मिलेंगे नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।